पंजाब क्रीशी विश्व विद्याले के सेक्योरिटी गार्ड ने भी अब पंजाब सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। युनिवस्टी में कच्चे तोर पर कारेरत सौ से अधिक सेक्योरिटी गार्ड थापपर हॉल के बाहर एकतरित हुए और पंजाब सरकार की खिलाफ नारेबाजी की। इस अफसर पर चौकीदार DPL, PAU, Welfare Association के प्रधान चमकौर सिंग, चेर्मेन गुर्दीप सिंग, जर्नल सेक्रेटरी मुनीश कुमार, सीनियर उपप्रधान गुर्परीत सिंग, उपप्रधान राजकुमार ने कहा कि 26 अक्तूबर को जब CM चरंजीत सिंग चन्नी लुध्य चाना में आये थे, तो वैं उनसे मिले थे, इजरान उन्होंने CM को बताया था कि युनिवस्टी में करीब 150 से अधिक सिक्योरिटी गार्ड्स और सपाई करमचारी सालों से कच्चे तौर पर काम कर रहे हैं, जिनने DC रेट के मुताबिक 8451 रुपई वेतन मिलता है, जबकि दूसरे राज्यों में कच्चे करमचारियों को DC रेट के मुताबिक 15 से 16,000 के करीब वेतन मिलता है, जिसके बाएं CM मोख्य मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया था कि युनिवस्टी में कच्चे तौर पर कारेरत सिक्योरिटी गार्ड्स और सपाई करमचारियों का 12,500 र प्रचार सचिव सुखा सिंग, प्रबंधक सचिव दीपक कुमार, प्रेस सचिव इंदर सिंग, सपाई करमचारियों के यूनियन के जतिंदर सिंग, सनी गिल ने मांग की कि सेक्योरिटी गार्स के वेतन को बढ़ा कर 15,000 रुपए किया जाए, लुध्यान सेहल चल के लिए अरुन की रिपोर्ट कर दो कोई पार्थी नहीं कीती है, इसलिए चाहन भी छेती पार्थी कीती है, जे आज जेसी नौ टो एक बेठे आ, जे साथा ना कीता है नहीं हला, तहीं सौंबर तो नौ तो पंच पका तार नाला के बैठांगी, सनू हजे कुछ नहीं आए, दसरे जना सानू कोई उनिव कर दो आज चाहन भी पक्के करने जाने, जेकींद बढ़ाया जावे जावे तो आड़े विच्छों ही पक्के करने ने ठीका, तो आसी कोई बारला ओड्साइडर शी पक्का नहीं होन दे नहीं थे जो बंदार डूटी करने ने, तो इसलिए जो जो डीपेल पर आने उनना माहा मारी वेच आसी डूटियां कीतियां ने जाद की सारा वर्ड बांद सी आसी आपने बच्चया नों दो दूर रहे के एथे पन्याव युनिवेस्टी नों आसी अपनी सेफ कीता ते अपने जिम्मेवारियां निवाहियां